इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे जो आज का हमारा सेकंड मैच होगा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड वुमेन्स के बीच, इसके बारे में। तो देखिए पहला मैच उम्मीद करता हूँ सभी लोगों के लिए लाजवाब जा रहा होगा, क्योंकि कैप्टन हमारी ऑलरेडी काम कर चुकी है, वीसी ने काम कर दिया है और बाकी जो प्लेयर्स हैं उनकी बैटिंग, जैसे विराट की बैटिंग, अब वो ये देखिए सिंपल है, गेम जो मुझे चाहिए था ना वो हो चुका है और इसीलिए मुझे उम्मीद है कि ये वाला भी हमारा वन साइडेड ही जाएगा। बाकी तो देखिए क्रिकेट है, क्या होगा क्या नहीं, इसमें तो कोई राय है ही नहीं। और अब हम बात करते हैं इस मैच के बारे में जो कि आज का हमारा सेकंड मैच होगा। अब इस मैच के बारे में बात करने से पहले आप इतना समझ लो कि इस मैच की जो फाइनल टीम होगी, जैसे कि मैंने अभी आपको लास्ट मैच की फाइनल टीम दी वो टेलीग्राम पे दी, तो जितने भी ऐसे यूजर्स हैं जो वीडियो को देख रहे हैं लेकिन टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो ज़रूर ज्वाइन कर ले। और रीज़न बहुत ही सिंपल है, फाइनल टीम यही आएगी, इससे ज़्यादा बड़ा रीज़न तो क्या ही दूँ। और ये वाला मैच तो भाई मतलब वैसे तो वुमेंस के सारे मैचेस टॉस के ऊपर डिपेंड होते हैं, लेकिन ये आज के दिन का सबसे रिस्की मैच है। तो पहला सजेशन तो मेरा ये, क्योंकि आपको पता है ना मैं इन्वेस्टमेंट आपको पहले बताता हूँ कि क्यों आपके लिए अच्छा मैच है, क्यों नहीं है, क्यों ख़राब है, ये सारी चीज़ें मैं पहले बताता हूँ ताकि आप इन्वेस्ट करने से पहले ही पता लग जाए कि मैच हमें खेलना भी चाहिए या नहीं। तो पहला पॉइंट क्या है, आप लोग इस मैच में इन्वेस्टमेंट कम करोगे, उसका रीज़न क्या है वो अभी मैं आपको बता दूंगा। कम करोगे इतना ध्यान रखना। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, क्योंकि आपको मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ दो बार तो कि फाइनल टीम वहीं आने वाली है। तो पहला पॉइंट ये, बोलांड पार्क के अंदर मैच होगा ये, जहाँ पे अभी पहला वुमेंस का मैच खेला जा रहा है। अब उसमें आपको मैंने बताया था अभी टेलीग्राम पे कि जो स्पिनर्स को है वो टर्न मिलेगी। फ़िलहाल जब मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, अभी तक दो विकेट गए टीम के, और उन दो विकेट्स में पहला विकेट मिला सारा ग्लेन को और दूसरा विकेट मिला सोफी एक्लेस्टोन को। तो दोनों विकेट किनको मिले, स्पिन बॉलर्स को। हालांकि यहाँ पे फास्ट बॉलर्स भी अच्छा करते हैं और देखना विकेट जाएगा, फास्ट बॉलर भी विकेट लेंगे। आ, तो नॉर्मली आप ये ध्यान रखना, बैलेंस विकेट रहेगा, फास्ट बॉलर भी अच्छा रहेंगे और बैट्स जो बैट्समैन है वो भी अच्छा रहेंगे और स्पिन बॉलर भी, मतलब हर डिपार्टमेंट को मोस्टली हेल्प मिलनी चाहिए इस वेन्यू के अंदर, ठीक है। बाकी जो टीम टॉस जीतेगी वो बैटिंग का फैसला लेगी, ये मैंने आपको बोला भी था और ये मैंने बोला है नहीं, ये प्रूव भी कर दिया होगा। अभी जो मैच खेला जा रहा है उसमें वेस्ट इंडीज़ ने टॉस जीता और उन्होंने पहले बैटिंग की, तो उसका रीज़न यही है। देखिए यहाँ पे जो है ना डिफेंड मोस्ट, अभी यहाँ पे देखिए आप लास्ट के तीन मैच देखिए, तीन मैच में दो मैच वो टीम जीती जिसने पहले बैटिंग की है और एक मैच जीती बॉलिंग। उसका भी छोड़ो, मैक्सिमम जो मैचेस होते हैं यहाँ पे, अभी ये ऐसा तो है ही नहीं ना कि वुमेंस के ही मैच खेले जा रहे हैं, मेंस के भी मैचेस खेले गए थे। तो मेंस के मैचेस में भी हमने यही देखा था, जो टीम बैटिंग करती है वही मैच जीतती है। तो एक्सपेक्टेड चीज़ यही आपको इस मैच में भी देखने को मिलनी चाहिए। आ, उसके अलावा यहाँ पे तीन जो मैचेस हुए वुमेंस के, मेंस में तो देखिए काफ़ी बड़ा स्कोर जाता है, लेकिन अभी आप वुमेंस के मैचेस खेल रहे हो तो तीन मैचेस में 150 से नीचे इसका स्कोर हुआ है। लेकिन आप ये बात ध्यान रखना कि न्यूजीलैंड भले ही उतनी स्ट्रॉन्ग ना हो, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की जो टीम है ना ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो अगर ये टीम पहले बैटिंग करती है देन आपको 150 से ऊपर का स्कोर नॉर्मली दिख सकता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
और अगर ये बॉलिंग करती है तो न्यूजीलैंड भी वैसे हालांकि बहुत अच्छी टीम है, बहुत शानदार क्वालिटी प्लेयर्स है, डिवाइन, सूजी बेट्स, बॉलिंग सेक्शन में अगर आप जाओगे तो ली ताऊ, हेली जेंसन, अमेलिया केर, बहुत अच्छी प्लेयर्स हैं। बट वही है कि थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग ज़्यादा ही ऑस्ट्रेलिया वुमेंस की टीम है। तो मैं पर्सनली आपको पहला सजेशन तो ये दूंगा कि सेवन फोर का कॉम्बिनेशन रेडी करना, जिसमें सेवन प्लेयर आपके ऑस्ट्रेलिया के हो, चार प्लेयर आपके न्यूजीलैंड के हो। कौन से होने चाहिए वो भी हम देख लेते हैं। यहाँ प्रोबेबल इलेवन बैटिंग ऑर्डर के बारे में अगर हम बात करते हैं तो सूजी बेट्स, जिनकी रिसेंट फॉर्म की मैं बात करता हूँ, बहुत ही आउटस्टैंडिंग है। अगर आप नॉर्मली देखोगे लास्ट मैच में थर्टी सिक्स, थर्टी प्लस एक wicket, seventy five, two wicket, seventy six. तो ये ओपन करेंगे सोफी डिवाइन के साथ। सोफी डिवाइन इनकी सबसे बेस्ट प्लेयर हैं और इनकी भी अगर आप रिसेंट फॉर्म देखोगे काफ़ी आउटस्टैंडिंग है। जॉर्जिया प्लीमर वन डाउन आएंगी और ये हिटिंग का काम करेंगी। याद रखना जो प्लीमर है वो मतलब ग्रैंड लीग अगर आप खेल रहे हो जरूर ट्राई करना, क्योंकि एक हिटर है। Amelia Kerr one down second down आएंगे, जो कि आपको बताने की जरूरत होनी ही नहीं चाहिए कि डिवाइन के बाद जो सबसे बेस्ट है, इवन मैं बोल सकता हूँ डिवाइन से भी बेस्ट है, वो अमेलिया केर है। आफ्टर दैट आएंगी Maddy Green and Lauren Down, Brooke Halliday, Lea Tahuhu, Hayley Jensen, Hannah Rowe and वहीं पे ई कार्सन। ये इस टीम की प्रोबेबल इलेवन है जो बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग है। Power play and death overs की अगर मैं आ, की बात करता हूँ, पहले देखिए बेंच में इनके चार प्लेयर है, जेस केर, मोली पेनफोल्ड और बरन बरनडाइन और उसके अलावा फ्रान जोनस। ये बेंच में जो प्लेयर्स हैं उनमें देखिए मेनली जो इंपॉर्टेंट है ना वो जेस केर है, बाकी तो जो अदर प्लेयर है वो ऑलरेडी मैंने मेंशन कर ही दिए लाइनअप्स के अंदर। पावर प्ले में हेली जेंसन, हन्ना रो के साथ मोस्टली आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगी और वहीं पे डेथ ओवर्स में सोफी डिवाइन आपको हन्ना रो या फिर हो सकता है डेथ ओवर्स के अंदर हन्ना रो नहीं होके ये जो हेली जेंसन है वो भी डेथ ओवर्स में आ जाए, उसमें कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, ठीक है। आफ्टर दैट हम बात करते हैं जो आपकी सेकंड टीम है। देखिए मैं ऑस्ट्रेलिया का भी दिखा देता हूँ आपको। ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग इलेवन में Alyssa Healy, Beth Mooney open करेंगी, वहीं पे एलिसा पेरी जो वन डाउन आएंगे और इनका बॉलिंग का काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है कि करेंगी या नहीं, क्योंकि ऑलरेडी मेन जो बॉलर्स हैं जैसे Darcy Short, Megan Schutt, Alana King और जेस जोनासन, चार इनकी मेन बॉलर्स हैं जो कि एक्सपेक्टेड है चार चार ओवर्स भी करेंगी। और फिर पांचवी आ गए एशले गार्डनर, ताहिला मैग्रा भी ले लो। तो पेरी थोड़ा सा मतलब हालांकि एक दो ओवर कर सकती है और वैसे भी देखिए मस्ट है वो पिक होगी, आपको लेना ही पड़ेगा। लेकिन इन्हीं के कारण ये जो मैच है जो मतलब अभी आप वीडियो देख रहे हो बहुत ज़्यादा रिस्की बन जाता है, क्योंकि ये ऑलराउंडर सेक्शन में और ऑलराउंडर सेक्शन में सोफी डिवाइन भी है, अमेलिया केर भी है, गार्डनर भी है, तो वहाँ पे दिक्कत आ जाती है। और फिर विकेट कीपिंग में भी अगर आप देखोगे ना तो बैट मूनी, एलिसा हेली दोनों को मेंशन किया है। तो यही रीज़न है कि ये वाला मैच इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा नहीं रहेगा। मैं एक बार फिर आपको बता दूं कि इस मैच में आप लोग इन्वेस्टमेंट कम करना और बाकी देखिए आपकी मर्जी है। मेरा काम होता है आपको सही चीज़ें समझाना और बताना। यहाँ से अगर आप प्लेयर्स की बात आती है ना चार चार ओवर्स की, तो जोनासन किंग और मेगन शूट और डार्सी ब्राउन, बहुत ही रेयर चांस है कि किसी के ओवर कटेंगे। कटने के चांस केवल तब है जब किसी के ओवर फ्लॉप होते हैं, या मैं बोल सकता हूँ वो ज़रूरत से ज़्यादा ही रन दे देता है, अदरवाइज तो बॉलिंग में से ओवर कटेंगे है नहीं। और फिर गार्डनर है और पेरी है, ठीक है।
बेंच में आप देखोगे बेंच में भी काफ़ी गजब लेवल के प्लेयर्स टीम के अंदर अवेलेबल है। लेनिंग हो गई, वरहम है, एनाबेल है, किम गार्थ है। पावर प्ले में mostly Megan Schutt, Darcie Brown के साथ आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और वहीं पे डेथ ओवर्स में मेगन, देखिए डेथ इनका फिक्स नहीं है। आप देखोगे ना डेथ ओवर्स में इनके लिए जेस जोनासन भी है, एलाना किंग भी है, वहीं पे ये जो मेगन शूट है ये भी है। बट अभी ये पता नहीं सीन इनका थोड़ा अलग ही होता है, शूट को कभी-कभी तो ये बॉलिंग ही नहीं देते। अगर आप लास्ट मैच देखोगे ना ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स का, तो उसमें सिर्फ मेगन शूट ने एक ओवर किया था। तो डेथ में एक्सपेक्टेड देखिए यही है, जेस जोनासन, एलेना किंग और बाकी मेगन शूट भी डेथ ओवर्स की ही बॉलर है। तो ये बात आप ध्यान रखना, हालांकि मैंने मेंशन नहीं किया लेकिन आप ये चीज़ पॉइंट ध्यान में रख के चलना जब आप टीम रेडी कर रहे हो। एंड आफ्टर दैट दोस्तों यहाँ पे आएंगी हेड टू हेड रिकॉर्ड और वहीं पे रिसेंट फॉर्म। तो ऑस्ट्रेलिया की टीम की फॉर्म ऑलवेज बेहतरीन रहती है और वही चीज़ आपको देखने को भी मिलेंगी। एंड उसी के अलावा अगर मैं बात करता हूँ यहाँ से न्यूजीलैंड की, तो लास्ट के तीन में से दो विन एक हार है और पाँच में से दो नो रिजल्ट है। विनिंग Prediction की बात आती है, सिक्सटी फोर्टी का आंकड़ा है। टोटल मैचेस जो खेले गए हैं उसमें न्यूजीलैंड की टीम इक्कीस जीती है और वहीं पे ऑस्ट्रेलिया की टीम पच्चीस मैच जीती है। यहाँ हम बात कर लेते हैं टेलीग्राम के बारे में। तो गाइस देखिए एक बार फिर मैं आपको रिमाइंड करवा दूँ, आपको याद दिला दूँ कि जो मेरी फाइनल टीम होगी वो मैंने टेलीग्राम पे शेयर करनी है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है। तो जो भी ऐसे यूजर्स हैं जो वीडियो को देख रहे हैं लेकिन अभी तक भी फ़िलहाल टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो ज़रूर ज्वाइन कर लेना। बाकी ज्वाइन होना और नहीं होना वो डिपेंड आपके ऊपर करता है, क्योंकि मेरी तो फाइनल टीम वहीं आएगी। ये मेरी डेमो टीम है और मैं आपको एक सजेशन ज़रूर दूंगा कि अगर आप ये मैच खेल ही रहे हो ना तो मतलब मेनली तब ज़्यादा सही रहेगा आपके लिए जब ऑस्ट्रेलियाई टीम पहले बॉलिंग करती है। अगर वो बैटिंग करेगी ना आपके लिए इतना ज़्यादा ये रिस्की मैच हो जाएगा, आप पूछ नहीं सकते हो। क्योंकि देखिए वहाँ पे जब ये बैटिंग करेगी ना तो एलिसा हेली भी पिक इंपॉर्टेंट होगी, बैट मुनी भी इंपॉर्टेंट होगी, एंड वहीं पे जो आपकी टीम कौन सी ये न्यूजीलैंड की, यहाँ से बॉलर्स इंपॉर्टेंट होंगे। तो पहला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये कि आप लोग इन्वेस्टमेंट जो है ना वो कम ही रखना, चाहे बैटिंग करे बॉलिंग करे कोई इशू नहीं है। और जो ऐप्स हैं जैसे जैसे ड्रीम इलेवन ही ले लो, तो यहाँ पे आप क्या करोगे लॉरेन डाउन को ड्रॉप करके जो मतलब बेट मुनी को तो मैंने ले ही रखा, एलिसा हेली उनको पिक कर लेना। मतलब मैं कह सकता हूँ कि ड्रीम इलेवन यूजर्स के लिए ये वाला मैच थोड़ा ज़्यादा सही रहेगा अदर ऐप्स के कंपेरिजन में। बाकी तो मैंने विजन की टीम दी है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, ठीक है। तो डाउनलोड कर लेना जिन्होंने नहीं किया है, एंड बाकी जो भी चेंजेस होंगे वो आपको टेलीग्राम पे मिल ही जाएंगे, तो ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है वहाँ से, ठीक है। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, ठीक है।